कि मश्कार दोस्तों मेरा नाम आशुतोष मैं आपका स्वागत करता हूँ यूसी लाइफ के यूट्यूब चैनल पर जैसा कि आप सभी को पता है आज हमेरा क्विज सेशन रहने वाला है हमने एनलोजी के तीन पार्ट अल्रेडी डिसकस कर लिए तो यह जो फूर्थ पार्ट होगा इसमें हम क्विज करने जा रहे हैं जितने भी रिवियस एर में क्वेश्चन आये हुए हैं तो उनको उठाके हम थोड़े से क्वेश्चन यहां पर अटेम्ट करेंगे ठीक है मैं देखना चाहता हूँ आपका स्कूर कितना आ रहा है आप कितने अच्छे से इन क्वे से इंसमेंध्य किस से रिलेटेड है ठीक है अगर आपको मैं यहां पर हिंदी में आप शन्रह दीताए ना तो आप इसको अराम से कर लेते क्यूँ क्यों कि हिंदी में आ अप्शन देकना असानी से से ठीक है इसका एक्च्वल में मतलब क्या आता है जिन लोगों को रात को नींद नहीं आती उन्हें हम इंसोमेनिया कहते हैं जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्षिन नंबर ए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है आप इस है इस क्वेश्चन को कर लिया होगा अब अगर आप देखोगे तो 17 का रिलेशन 293 के साथ है और 21 का रिलेशन 445 के साथ है अगर आपको याद हो 17 का square कितना होता है 17 का square होता है 289 clear है अगर मैं उसमें 4 add कर दूँ तो मेरे पास एक number तो आ जाता है 293 अब एक बार इसको भी confirm कर लेते हैं 21 का square कितना होता है 21 का square होता है 441 अगर मैं इसमें 4 add कर दूँ तो यहाँ पे भी क्या आजाता है 445 आजाता है मतलब इन्होंने क्या किया है जो हमारा नंबर है उसका square plus 4 का addition किया हुआ है अगर आप 488 को देखो तो यह किस नंबर के square के आसपास है तो अगर आप देखोगे तो 22 का जो square होता है वो कितना होता है 484 clear है अगर आप उसमें 4 add कर दोगे तो आपका answer आजएगा 488 और यही इसका right answer है clear है तो जो इसका right answer है वो है option number A उमीद करता हूँ आपने इसका answer निकाल लिया होगा चलिए next question की तरफ चलते है बहुत ही प्यारा question है already exam में आज आया हुआ है तो करिए आप इसको try फिर मैं बताता हूँ इसका solution ठीक है उमीद है आपने इसको try किया होगा और आपका result अच्छा ही रहा होगा आपने इस cancer निकाल दिया होगा तो चलिए देखते हैं इसमें क्या logic लगा हुआ है अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मेरे पास नंबर दे रखा है 13 और उसका relation है 4 के साथ ठीक है यहाँ पर 16 और उसका relation है 5 के साथ ठीक है अगर मैं ऐसे देखूँ 5, 3, 2 मेरे पास कितने होते हैं 16 होते हैं sorry 5, 3, 2, 15 होते हैं clear है क्या लिखा 5, 3, 2 मेरे पास आगे 15 अगर उसमें वन का एडिशन कर दू तो मेरे पास नंबर आ जाता है 16 लेकिन क्या यही लॉजिक है देखते हैं 4, 3, 2, 12 12 में अगर वन एड कर दू तो मेरे पास आजाएगा 3 अलीजी लॉजिक तो हमारा confirm हो गया अब 19 का रिलेशन किस से बनेगा यहाँ पर अगर आप देखोगे 5, 3, 6, 2 अगर मैं 6 थ्रीजा करूँ तो मेरे पास कितना आता है 6 थ्रीजा आता है 18 प्लस 1 मेरे पास आ जाता है 19 यहाँ पर जो मेरे राइट आंसर होगा वो होगा option number C option number C इसका राइट आंसर होगा clear है अमीद खरता हूं, आपने इसका राइट आंसर दिया होगा चलिए जी, अब इस question को कीजिएगा आप और फिर मैं बताता हूं, इस question को क्या करना था और इसका क्या आंसर आना था आपने इसको try किया होगा अब जो बच्चा इस question को सीधे ही कर लेगा बिना पड़े हुए वो यहाँ पे गलती कर लेगा यहाँ पे इन्होंने आपको line लिखके दी हुई है not related the same way as the number of the following set ठीक है अगर आपने यह line नहीं पड़ी है और आपने इस answer निकाल दिया है तब आप क्या कर दोगे गलती कर दोगे यहाँ पे उन्होंने mention किया हुआ है कि not related मतलब इन में से एक ऐसा digit होगा जो यह relation नहीं वना रहा होगा अब जो हमारे पास number दे रखा है वो क्या दे रखा है सबसे पहले number देखते है 7,21,49 अब आगर आप देखोगे 7 के ही table में 21 आता है और 7 के ही table में 49 आता है मतलब यह जो relation है आसपास table से ही है अब आप बोलोगे सर कैसे तो 7,30 कितने होते है 21 और 7 का square कितना होता है 49 ठीक है 7 का square कितना होता है 49 अब पहली option देखते है 6,18,36 ठीक है 6 का square 36 और 6,30,18 मतलब यह वाला और यह वाला बिल्कुल सेम है चलिए next देखते है 8 का square 64 ठीक है 8 का square दे रखा है 64 और 8,30 कितने हो जाएंगे मेरे पास 24 यहां पे भी relation लग रहा है अगले number को मैं देखता हूँ 5,15,25 ठीक है 5 का square 25,5,30 यहां पे भी relation लग रहा है लेकिन अगर आप last number को उठाओ न 9,27,72 तो यहां पे आप देखोगे 9,30 कितने होते है 27 और 9 का square एक्शन में होता है कितना है 81 clear है तो यहां पे क्या रखा है 72 तो यहां पे यह वाला इनसे relate नहीं कर रहा है clear है तो जो मेरा right answer होगा वो कौन सा होगा option number c sorry option number d जो इस relation में नहीं आ रहा है clear है उमीद करता हूँ आपने इस question को कर लिया होगा अब चलते है next question की तरफ चलिए जी next question already exam में आया हुआ है आप इसको खुल try कीजिए फिर मैं बताता हूँ इसके पीछे का logic ठीक है बहुत ही अच्छा question है आपको कम से कम 20 second लंगने चाहिए इस question को solve करने के लिए और क्यूंकि यह exam में आया हुआ है तो इस तरह से आपको logic पूछा जा सकता है तो आने वाले exam में आपकी help होगी चलीजी देखते हैं मारे पास नंबर दे रखा है 24 10 392 ठीक है अब 24 10 392 इनके बीच में क्या relation हो सकता है अगर आप देखें 24 में अगर मैं माइनस 10 कर दूँ तो मेरे पास logic आ रहा है 14 ठीक है अभी भी मेरे पास जो नंबर चाहिए था वो नहीं आया है लेकिन अगर आप 196 का 2 टाइम्स करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा 392 आ जाएगा तो इसके पीछे जो logic था क्या किया था फर्स्ट नंबर को सेकंड नंबर से सब्ट्रैक्ट किया था जो वेल्यू आई थी उसका square किया था और उसका 2 टाइम्स कर दिया ठीक है तो इस तरह से इनोंने इसका logic निकाला था अब नेक्स्ट मेरे पास नंबर दे रखा है 26 12 369 ठीक है 26 में से 12 गए तो मेरे पास आ जाता है 4 तो मैं से 14 14 का square नहीं यह तो आभी हमने देखा है तो यह आना चाहिए था 392 यहां पे है 369 यह नहीं होगा चलीजी नेक्स्ट डिजट वी और चानेक्स्ट ऑप्शन वी सेम दे रखा है मैंने वार उठा लिया है नेक्स्ट ऑप्शन को देखते हैं 29 में से 18 को सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरे पास आ जाता है 11 और 11 का square कितना होता है 1 2 1 ठीक है अगर मैं इसका two times करूं तो मेरे पास आ जाएगा 242 ठीक है तो जो मेरा right answer होगा मैं इसको थोड़ा से य 29 इसमें से मैंने 18 सब्ट्रैक्ट किया तो 9 में से 8 गए 2 में से 1 तो अगर 11 का square करें तो 121 और इसका two times करें तो मेरे पास answer आ जाएगा 242 तो जो इसका right answer होगा वो कौन सा होगा option number C ठीक है बहुत ही प्यारा logic था exam में आया हुआ question है तो इन logic को आप छोड़िएगा मत ठीक ह अगर आप इस वीडियो पर आया हो तो इसे end तक जरूर देखिएगा क्योंकि यहां से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा ठीक है तो चलिए next question की तरफ चलते है चलिए जी next question में बहुत प्यारा question है उमीद करता हूँ कि आप इसको करोगे और मेरे को इसका answer दोगे चलिए आप इसको खुद try कीजिए तो मेरे पास value दे रखी है मेरे पास value दे रखी है 16 का relation 144 के साथ 16 का relation 144 के साथ 28 का relation मेरे को निकालना है किसके साथ आए तो अगर आप देखोगे तो 16 का relation 144 के साथ कैसे हो सकता है अगर आपको table याद होगी तो आपको पता होगा 16 9 कितने होते है 144 होते हैं अब 9 कहां से आया होगा अगर आप 16 का half करते हो तो 16 का half कितना होता है 8 उसमें प्लस 1 कर दू तो मेरे पास value आजाएगी 9 ठीक है एक logic हो सकता है देखते हैं अब हमारे पास 28 है इसका half हो जाएगा 14 प्लस 1 तो आजाएगा 15 ठीक है अगर मैं 28 को 15 से multiply करता हूँ तो मेरे पास आजाएगा 40 0 4 carry 10 18 24 22 यहाँ पे 2 यहाँ पे 2 दो 4 4 20 जी हाँ 4 20 मेरे पास आ रहा है जो कि आपका option number A है clear है तो यहाँ पे जो मेरे पास right answer आपको देखने को मिल रहा है वो कुम सा है 4 20 option number A logic क्या था इसके पीछे बहुत ही प्यारा logic था इन्होंने क्या किया था जो आपके पास result दे रखा था उसका half कर दिया था और उसमें plus 1 कर दिया था जैसे 16 था उसका half किया उसमें plus 1 किया आपकी जो value आई उसको उससे multiply करके result को लिख दिया थीक है 28 का half होता है 14 इसमें plus 1 किया तो आगया 15 28 को 15 से multiply किया तो मेरे पास आगया 4 20 चलीजे नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से repeat हो गया यह शायद अभी किया था हमने न है एक क्वेश्चन रिपीट हो गया है तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते है ठीक है चलीजे अब आ जाते है थोड़ी जनल नॉलेज वेस्ट एनलोजी के उपर ठीक मैंने आपको बताय है था कि तीन तरह की होती है एक होती है अलफा अलफा वेट वेस्ट दूसरे होती है नंबर वेस्ट और तीसरे होती है जनल नॉलेज वेस्ट ठीक है तो यह जो जनल नॉलेज की है अगर आपने मेरी पहली क्लासेस नहीं देखी है तो आप उनको देखिएगा आपको पता चल जाएगा उसमें हमने किस तरह के question किये थे अब मेरे पास यहां पर अगर मैंने फिर से आपको वोला हिन्दे में दिया होता तो आप इसको अराम से कर लेते लेकिन अब दिक्कत कहां पर आएगी यह English में दे रख ठीक है लीव को वोला है Russell और आप से पुछा है आउल का ठीक है अब आपको पता होगा कि जो हमारी पती होती है लीव जो होती है जब वो सूख जाती है तो उसको जब उसको जब हम उससे सूख ने के वाद जब उसको पीशते हैं तो जो आवाज आती है उसे कहा जाता है रसल ठीक है जो उसको मसलते है तो जो आवाज आती है उसे कहा जाता है रसल ठीक है उसी तरह से जो आउल होता है वो एक आवाज निकालता है उस आवाज को बोला जाता है हूट ठीक है तो यह जो लीव होगा जो आपका पत्ता होगा जब आप उसको muscle होगे, जब वो सूख जाएगा, उसको muscle दोगे, तो जो कड़कड की आवाज आती है, उसे कहा जाता है, Russell, वैसे ही जो आपका owl होता है, या जिसे हम हिंदे में बोलते है, Ullu, तो जो वो आवाज करता है, उसे कहा जाता है, Hoot, clear है, तो इसका जो right answer होगा, व option number B, तो जो general knowledge waste होते हैं, यह आपके knowledge को check कर, तो आपको कितना आता है, कितना नहीं आता, ठीक है, यह आपके knowledge के उपर बैठे हुए होता है, ठीक है, यह already exam में आया हुआ question है, इसलिए मैं आपको यह करवा दिया, next question फिर से number के उपर है, बहुत ही प्यारा logic है, आप इसको try कीजिए, वैसे तो इसको 10 second भी नहीं लगने चाहिए, क्योंकि यह number देखके यह आप इसका answer बता सकते हो, खामने ही दिख रहा है, अगर आप यहाँ पर देखोगे 6,9,45 कैसे हो सकता है, ठीक है, अगर मैं देखू, इन दोनों को अगर मैं addition कर दूँ, तो मेरे पास आजा एगा, 45, ठीक है, यहाँ पर मेरा यह logic मन रहा है, अब option उठाते है, सबसे पहले मैंने उठाई, 7,4,48, ठीक है, 7 और 4 का सम हो गया, 11, 7 में से 4 गे तो आया 3, तो 7, 3, 11, 3 जा हो गते है, 33, यह वाली option eliminate हो गई, अगली देखते हैं, 2, 8, 46, यहाँ पर इन का सम आ गया, 10, 8 मे option गलत है, अगली देखते हैं, 8, 10, 36, 8 और 10 के वीच का relation आ गया, 18 और 10, यहाँ पर हाँ जी, 2, तो 18 डूजा कितने होते हैं, 36, तो जो इसका right answer होगा, वो कौन सा होगा, option number C, इसका right answer होगा, clear है, अबीद करता हूँ, आपने भी इसको कर लिया होगा, बहुत ही प्यारा logic थ जो आपके पास number दिया था, उसको पहले addition किया, फिर उसका जो subtraction करने के बाद जो value आई, उसको subtraction करने के बाद जो value आई, उन दोनों को multiply किया, और आपका answer आ गया, चलिए जी, next question की तरफ चलते हैं, चलिए जी, ठीक है, यह फिर से general knowledge के उपर based question है, आपको बोला है, farmer का relation field के साथ दे रखा है, ठीक है, एक मिनद, यहाँ पे आपको farmer का relation field के साथ दे रखा है, और artist का relation आप से पूछा हुआ है, अगर आप देखोगे जो हमारे farmer होते हैं, वो कहां काम करते हैं, तो वो काम करता है field में, ठीक है, farmer काम करता है field में, तो जो artist लोग है, वो कहां काम करत हो, अगर आप इन option में देखो, तो Hero तो उनका profession है, Actor भी उनका profession है, Action वो काम करते हैं, जो action होता है, ठीक है, लेकिन बोला है, वो काम कहां करते हैं, तो वो काम करते हैं, थेटर में तो, इसका right answer होगा, वो होगा option number 8 artist related किसे है theater से related है चलिजी बहुत easy question था और exam में आया हुआ है तो इसलिए हम इसको skip नहीं चलिए एक और question यह आपके RRV के exam में आया था जो railway का exam होता है उसमें आया हुआ था तो अच्छा question है आप इसको attempt कीजिए फिर मैं बताता हूँ क्या बोला है आपको बोला है कि जो हमारा study है उसका relation दे रखा है knowledge के साथ study का relation दे रखा है knowledge के साथ आप से पूछा है work का क्या knowledge होता है या work किस से relate करता है ठीक है आपको बता है अगर आप study करोगे तो आपको क्या आएगा नॉलेजी आएगा ठीक है हमें सभी को बता है अब जितनी study करते जाएंगे उतना ही हमें क्या होगा knowledge होगा ठीक है और जितना हमारा work होगा उतने हमारे पास क्या होगा salary होगी नहीं उतनी हमें training मिलेगी ये भी नहीं employment नहीं तो option number बचा A जितना हम work करेंगे उतने हमारे पास क्या होगा experience होगा तो जी इसका जो right answer है वो है option number A ठीक है जैसे study related है knowledge से वैसे ही work related है किससे experience चलिए बहुत ही प्यारा question था next question की तरफ चलते है चलिए जी देखिए आप इसको भी खुद try कीजिएगा ये already exam में आए हुए question ठीक है तो आप इनको skip मत कीजिएगा कि आप सोचेगी सर छोड़ देते हैं और कहीं हो से देख लेंगे ठीक है यहां पर मैं जितने भी question लेके आता हूँ ये exam में आए हुए होते है चलिए देखते है क्या पूछा है illiterate educated अगर मारे को पड़े लिखे का opposite दे रखा है अगर आप देखो तो food का opposite क्या होगा फूड का opposite river या well तो हो नहीं सकता rain भी नहीं हो सकता तो यहां पर option सिर्फ एक बची वो बची drought ठीक है drought का मतलब होता है आकाल ठीक है अगर आकाल होगा तो आपका food नहीं होगा वैसे educated का उल्ट अगया होता है illiterate अगर educated है तो illiterate भी होंगे food है तो इसका relation किसके साथ होगा drought के साथ होगा चलिए next question की तरफ चलते है खली जी फिर से number वाला question आ गया है आप इसको create राए और फिर मैं बताता हूँ इसके पीछे का logic ठीक है बहुत ही प्यारा question है देखते है इसके पीछे क्या logic है अगर आप देखोगे तो 4 3 19 हमें दे रखा है तो 4 3 19 कैसे बना होगा तो सबसे पहले अगर आप 4 को उठाओगे तो 4 का square कितना होता है 16 अगर 16 में अगर आप plus 3 कर दोगे तो आपकी digit क्या आजाएगी 19 आजाएगी यह एक logic हो सकता है लेकिन हमी confirm करना पड़ेगा तो option उठा के देखते है 8 का square कितना होता है 64 64 में 5 add करूंगा तो 69 की पहला option तो नहीं है दूसरा देखता हूँ दूसरा है 6 का square 36 प्लस 4 तो मेरे पास आ जाएगा 40 बिल्कुल सही तो मेरा right answer इसमें क्या हो जाएगा option नंबर भी क्या होगा right answer होगा क्या logic था इसके पीछे इन्होंने क्या किया था इन्होंने हमारे पास जो number दे रखा था उसका किया इन्होंने square ठीक है 4 का किया square और उसमें next value को कर दिया add और अगली next value निकाल दी अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 6 का square होता है 36 उसमें 4 add करते ही आपके पास आ जाएगा 60 तो right answer हो जाएगा option number B चलिए next question की तरफ चलते है ठीक है next question बहुत ही प्यारा है science background से है ठीक है अब जो बच्चा science का होगा इसको अराम से उड़ा के ले जाएगा क्यूं क्यूंकि इसमें कुछ नहीं SI unit पूछे हुए है SI unit पूछे हुए है इसके जैसे energy के relation energy के unit दे रखे है जूल से आप से पूछे हुए है power के तो अब अगर आपको पता होगा कि power के क्या unit होते है तो आप इसको अराम से कर लोगे ठीक है तो power के unit होते है what जो इसका right answer होगा वो होगा option number A क्या किया है इन्होंने यहां पर कोई भी logic नहीं था यह science waste question था इसमें जो energy का relation SI unit दे रखा था जूल आप से पूछा था power का तो power का ओता है what clear है चले जी next question देखते है next question आरानी में आया हुआ है हमें बोलाया क्या मैरी काहम का करेलेशन जी के उसी बच्चे को पाता हुगा PTPО का प्रोफेशन क्या फ्रोफेशन जी इसका right answer क्या रॉप्सिंग Kelly का है से रिलेटेड है वह रिलेटेड है रनिंग से बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था एक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब यहां पर मेरे को दे रखा है कि मैडिसिन किसके लिए यूज होती है डिसीज के लिए ठीक है और आपसे पूछा है फूड का क्या रिलेट अब अगर कोई बंदा मिमार है तभी हो मैडिसिन का यूज करता है ठीक है अब फूड कभी यूज करते हैं जब हमें क्या लगी हो फूख हम किसमे हो हंगर में हो फूखे हो ठीक है अगर आप भूखे होंगे तभी आप क्या यू और कमेंट कीजिएगा मुझे अपना स्कोर वदाएगा कि आपका स्कोर कितना रहा चलते हैं लिए नेक्स्ट क्शिशन मेरे पास बोला है यहां पर मेरे पास दे रखा है ओवन का रिलेशन बेक से हम क्या करते हैं ओवन में चीज़े बेक करते हैं ठीक है पता ही होगा ओवन में हम चीज़े क्या करते हैं वैसे ही रेफिरिजरेटर में हम क्या करते हैं और एक तो प्रेश नजिति किर दुब्सट बिएचल यह कुटी के उपर अधर पाइफ सुटा है आप उसका लगी अगर आपको यह उच्छी लगी होगी अगर आपको इसको लाइक शेर और कमेंट-की जिए और मेरी पुरानी वीडियो जरूर दिखी ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ quiz में ही question मिलते हैं वहाँ पे भी मैं बहुत सारे question discuss करता हूँ तो जो बच्चे ये concept जानते हैं वो क्या करें वो वहाँ पे जाके practice कर सकते हैं वो उन चीजों को attempt करके देखें कि उनका score कितना आ रहा ह है कितना नहीं आ रहा है तो आज की वीडियो करते हैं यहीं पे खतम और मिलते हैं next वीडियो में thank you झाल